नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Hindi Knowledge show में। तो दोस्तों F-35 को लेकर यह खबर तीन दिन पहले आ गई थी, लेकिन मैंने इस पर वीडियो नहीं बनाई। लेकिन आज मामला सीरियस हो गया है। क्यों? क्योंकि जापान के पब्लिकेशन के बाद अब ब्रिटेन का जो सबसे बड़ा डिफेंस पब्लिकेशन है, उसने भी F-35 को लेकर यह खबर छाप दी है, जिसमें बताया गया है कि भारत F-35 को लेकर अमेरिका से डिस्कशन कर रहा है। और यकीन मानिए, इस वीडियो में मैं आपको भर भर कर इंफॉर्मेशन देने जा रहा हूं। साथ ही एंड में यह भी बात करेंगे कि भारत F-35 क्यों लेना चाहता है। जब हम एमका बना रहे हैं तो फिर F-35 लेने का मतलब क्या है। और यकीन मानिए, मैं आपको एक ऐसी बात बताने जा रहा हूं जिससे आप मान जाएंगे कि वाकई में ही F-35 और एमका मिलकर काम कर सकते हैं। तो चलिए फटाफट वीडियो को शुरू करते हैं, क्योंकि बहुत सारी इंफॉर्मेशन है, इसलिए बिना टाइम वेस्ट के वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, खबर निकलकर ये सामने आ रही है अलग-अलग मीडिया सोर्सेज से कि भारत बहुत ही गुपचुप तरीके से F-35 को लेकर अमेरिका से डिस्कशन कर रहा है। यहां तक कि एक मीडिया संस्था ने तो यह भी छापा है, स्क्रीन पर आप देख सकते हैं कि हाल ही में चीन ने जो एक्शन किया है ताइवान पर, उस वजह से भारत का जो F-35 लड़ाकू विमान लेने का प्लान है वो एक्सिलरेट हो चुका है, यानी कि सुपर फास्ट हो चुका है। और इसको लेकर पर्दे के पीछे बातचीत की जा रही है। इतना ही नहीं, ये भी खबर आई है कि अब अमेरिका F-35 लड़ाकू विमान का एक इंडियन वेरिएंट भी तैयार कर सकता है। जी हाँ, जिसका नाम होगा F-35I, यानी कि इंडिया। अब इसमें क्या होगा, तो बताया जा रहा है कि इसमें अमेरिका भारतीय वायुसेना के हिसाब से मॉडिफाई करेगा, भारतीय वायुसेना की जरूरतों के हिसाब से इसमें टेक्नोलॉजी और ऐड की जाएगी। और इतना ही नहीं, हम सभी लोगों का जो सबसे मेन टेंशन रहता है कि हम अमेरिकी हथियार तो खरीद लेंगे, लेकिन क्या अमेरिका रोक टोक लगाएगा कि जी आप यहाँ इस्तेमाल करो, वहाँ इस्तेमाल मत करो। तो ये भी कहा गया है कि अमेरिका भारत को अनरिस्ट्रिक्टेड एक्सेस देने को तैयार है, यानी कि भारत की मर्जी होगी F-35 जहां इस्तेमाल करना है करे, अमेरिका कोई रोक टोक नहीं लगाएगा। इसके अलावा एक और सवाल रहता है आप सभी का कि जी अमेरिका ये कहता है कि जिस देश ने S-400 ले लिया उसे F-35 नहीं मिलेगा, तो ऐसा कुछ भी नहीं है, क्योंकि दो हफ्ते पहले ही अमेरिकी संसद में बिल लाया गया है जिसके तहत भारत को स्पेशल मिलिट्री हथियार दिए जाएंगे, जिसमें F-35 का नाम भी शामिल है। यानी कि अमेरिका को इससे कोई दिक्कत नहीं है। और आपको ये भी बता दूं कि आने वाले ढाई महीनों में जो ये बिल है ये अमेरिकी संसद में पास भी हो जाएगा, क्योंकि 90 दिनों के अंदर बिल पास होना होता है। लेकिन अब आ जाते हैं सबसे ज्यादा बड़ी अपडेट पर। दरअसल आपका मेन सवाल यह होगा कि भारत आज 2022 में ही F-35 क्यों खरीदना चाहता है, तो इसका कारण है एम डील। भारत पिछले 10 सालों से 100 से ज़्यादा नए लड़ाकू विमान खरीदने की कोशिश कर रहा है, आपको पता है, लेकिन एमएमआरसीए डील आज तक नहीं हो पाई है और इसी वजह से हमारी वायुसेना के जो लड़ाकू विमान हैं हद से ज़्यादा पुराने हो गए हैं। हमारे पायलट्स को 40-40 साल पुराने लड़ाकू विमान उड़ाने पड़ रहे हैं, जिस वजह से हर साल हमारे दर्जनों पायलट शहीद हो जाते हैं। लेकिन अब 2022 में एफ थर्टी फाइव ने सारा खेल पलट कर रख दिया है एमएमआरसीए का। क्यों? क्योंकि पिछले 6-7 सालों में अमेरिका की कंपनी लॉकहीड मार्टिन जो एफ थर्टी फाइव बनाती है, उसे पिछले 6-7 सालों में करीबन 1000 से ज्यादा एफ थर्टी फाइव लड़ाकू विमानों का ऑर्डर मिला था। उनमें से वो 800 लड़ाकू विमान डिलीवर कर भी चुके हैं। और ऐसा कैसे संभव हुआ? क्योंकि लॉकहीड मार्टिन ने इतनी बड़ी प्रोडक्शन लाइन लगा के रखी हुई है कि वो एक साल के अंदर ही 50 से लेकर 100 एफ थर्टी फाइव लड़ाकू विमान तैयार कर देते हैं, जिस वजह से वो भारी मात्रा में एफ थर्टी फाइव का निर्माण करते हैं और उन्हें कच्चा माल भी भारी मात्रा में खरीदना पड़ता है, जिससे कि उन्हें डिस्काउंट मिलता है। इसी वजह से एफ थर्टी फाइव की जो कीमत पहले 120 मिलियन से शुरू होती थी, वो आने वाले एक से लेकर डेढ़ साल में 70 मिलियन हो जाएगी। फिलहाल ये करीबन 80 मिलियन के आसपास है। यानी कि आज की तारीख में एफ थर्टी फाइव फ्रांस के राफेल से बहुत सस्ता है, अमेरिका का ही जो एफ ए एटीन है उससे बहुत सस्ता है, रूस का जो मिग थर्टी फाइव है उससे भी बहुत सस्ता है। और मजे की बात, जो ये मिग थर्टी फाइव है, राफेल है, एफ ए एटीन है, ये M M R C A deal में थे। यानी कि M M R C A deal में जितने भी लड़ाकू विमान हैं उनसे सस्ता है और बहुत ज्यादा एडवांस है। उल्टा ये तो स्टेल्थ है, यानी कि पाकिस्तान की राजधानी इस्लामाबाद के ऊपर ये उड़कर कार्रवाई करके वापस भी आ जाएगा, पाकिस्तानियों को पता भी नहीं चलने वाला, क्योंकि इसे रडार नहीं पकड़ सकता। ये एक स्टेल्थ लड़ाकू विमान है, जबकि राफेल हो गया या अमेरिका का ही एफ ए एटीन हो गया, वो स्टेल्थ नहीं है, उन्हें रडार पकड़ सकता है। और इसीलिए कहा जा रहा है कि भारत के लिए डिसीजन बहुत ही आसान हो गया है। हमें बहुत कम कीमत में बहुत ही अच्छा लड़ाकू विमान मिल रहा है जिस पर शत प्रतिशत हमारा ही कंट्रोल होगा। लेकिन अब आता है सबसे मेन सवाल कि जब हम खुद का एमका बना रहे हैं तो फिर एफ थर्टी फाइव का क्या मतलब? तो देखिए, इस पर एक्सपर्ट ये कह रहे हैं कि जो एफ थर्टी फाइव है वो एक सिंगल इंजन लड़ाकू विमान है, जबकि एमका डबल इंजन लड़ाकू विमान होगा। ऐसे में ये दोनों की जोड़ी बनाकर काम किया जा सकता है, जैसे कि अमेरिका करता है। अमेरिका के पास एफ थर्टी फाइव है सिंगल इंजन, लेकिन उनके पास एफ ट्वेंटी टू रैप्टर भी है जो डबल इंजन है। और इसीलिए अमेरिका अपने दुश्मनों का शिकार इन दोनों की जोड़ी बनाकर करता है। तो ऐसे में भारत भी एफ थर्टी फाइव और एमका की जोड़ी बनाकर कर सकते हैं, क्योंकि जो काम एमका कर सकता है वो एफ थर्टी फाइव नहीं कर सकता। एमका की रेंज भी ज्यादा होगी, वो ज्यादा दूर तक मार कर सकेगा। एफ थर्टी फाइव मान लीजिए पाकिस्तान की जो अंदर सर्जिकल स्ट्राइक करनी हो या फिर चीन के सरहदी इलाकों में स्ट्राइक करनी हो, उस मामले में काम आएगा। लेकिन मान लीजिए चीन के अंदरूनी इलाकों में घुसकर कार्रवाई करनी है तो ऐसी स्थिति में एफ़ थर्टी फाइव वहाँ कारगर नहीं होगा, क्योंकि ये सिंगल इंजन है, इसकी रेंज भी कम है। वहाँ पर हमारा एमका काम आएगा। इसके अलावा एमका की कुछ और खासियत है, वो अलग कैटेगरी का लड़ाकू विमान है। वहीं एफ़ थर्टी फाइव लेने का एक और पॉजिटिव आप याद रखिए, वो ये कि लॉकहीड मार्टिन दुनिया की ऐसी एकमात्र कंपनी है जो एक साल में 100 एफ़ थर्टी फाइव तैयार कर सकती है। यानी कि अगर भारत और अमेरिका के बीच बात बन जाती है और भारत ऑर्डर प्लेस कर देता है तो भारत को लड़ाकू विमानों की सबसे ज्यादा जल्दी डिलीवरी दुनिया भर में सिर्फ लॉकहीड मार्टिन ही कर सकती है, क्योंकि उनके पास दुनिया की सबसे बड़ी लड़ाकू विमान प्रोडक्शन लाइन मौजूद है। हालांकि फिर भी आपका इस पर अलग ओपिनियन हो सकता है, आप कमेंट करके जरूर बताइएगा। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। Thank you very much for watching video.